एकमात्र देश जिसने एक अरब लोगों को गरीबी से आर्थिक खुशहाली के एक निश्चित स्तर तक पहुंचाया है, वो है चीन, ठीक है? मगर उन्होंने इसे कठोर, हिंसक तरीके से किया, बहुत सी बार गोलियां चलाकर किया। मगर उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है, क्योंकि लोगों को पीढ़ी दर पीढ़ी गरीबी में रखना उन्हें मारने से भी बुरा है। जबरदस्त गरीबी, जहां पोषण एक मुद्दा होता है, तो उन्होंने जो किया वो अपने तरीके से किया। आप उनकी निंदा कर सकते हैं या सराहना कर सकते हैं। मेरे लिए वो एक खास समझ है, पीड़ादायक समझ, जिसका उन्होंने इस्तेमाल किया। और जब उन्होंने वो पा लिया जो वो पाना चाहते थे, तो अब वे धीरे धीरे एक लोकतांत्रिक प्रक्रिया की ओर बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। कम से कम वे खुली बाजार प्रणाली को अपना रहे हैं। मगर भारत में हमारे पास अनूठी संभावना है।
We can move
हम 50 से 60 करोड़ लोगों को अभी भी जबरदस्त गरीबी से खुशहाली के एक ठीक ठाक स्तर पर पहुंचा सकते हैं, सिर्फ अगले 10 से 15 सालों में। हम उसकी दहलीज पर हैं। एक लोकतांत्रिक प्रक्रिया के जरिए, बिना गोलियों, बिना हत्याओं के, बिना भारी कंट्रोल के, कुछ नहीं, कोई बल प्रयोग नहीं। हम बिना बल प्रयोग के ऐसा करने में सक्षम हैं। अगर हम ऐसा कर पाए, अगर हम सभी एक साथ आए तो ये होगा, वरना हम हमेशा दहलीज पे ही बैठे रहेंगे। अभी एक संभावना है, हम दहलीज को पार कर सकते हैं। मेरे ख्याल से हमें उस संभावना को हकीकत में बदलना चाहिए, क्योंकि इससे पहले कभी
any nation, anywhere.
किसी देश ने 60 करोड़ लोगों को एक पीढ़ी में गरीबी से एक ठीक ठाक खुशहाली में नहीं पहुंचाया। ऐसा कहीं नहीं हुआ है। पहली बार इस देश में ये कर सकते हैं।